हे गाईज, वेलकम ट्वोट एक प्लास और वेलकम अगीन टू अन्योटिक वीडियो फ्रेंज अगर आप रेड्मी नोट 7, रेड्मी नोट 7S डिवाइस यूज़ करते हैं और अपने डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं, बिलकुल न्यू जैसा बिलकुल गाईज, इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिन से आप डेफिनिट्ल ये सारी प्रॉब्लम्स को फिक्स कर पाएंगे इसलिए आप ये वीडियो लास्तक का देखते रहिए और चैनल के अगर पहली बारा तो चैनल को अभी सस्क्राइब करके घंटी वाले बटन को दबा लीजी जिससे जो मैं रोज वीडियो अप्लोड करता हूँ उसका नोडिफिकिशन आपको मिलता रहेगा और आपसे कोई भी वीडियो मिस आउट नहीं होगा तो चलिए गाइस करते हैं स्टार्ट ठीक गाइस देखते हैं कि इन सारी प्रॉब्लम्स को हम अपने रेड्मी नोट 7 रेड्मी नोट 7S में कैसे फिक्स कर सकते हैं क्योंकि जब से MIUI 11 के अपडेट्स आना स्टार्ट हुए तब से हमारे डेवाइस की वस लग गई अच्छे से और सारे ही अपडेट्स बहुत ज्यादा बगई अपडेट्स हैं में बहुत सारे ऐसे बग्स हैं जो सारी प्रॉब्लम से हमपर क्रियेट करें तो इस वीडियो में आपको एक ऐसा सुलूशन देने वारा हूं जिससे ये सारी चीज़े फिक्स हो जाएंगी definitely क्योंकि मैं इसको खुद ही यूज़ कर रहा हूं उसको आपको refresh कर लेना उसके साथ आप बहुत सारी प्रॉब्लम को fix कर पाएंगे क्योंकि ये इस पर एक मैं वीडियो बना चुका हूं लेकिन वो एक Redmi Note 7 Pro के लिए था और ये Redmi Note 7, Redmi Note 7S के लिए है आप कोई भी device यूज़ करते हों और वहाँ पर रोम डाउनलोड करने में बहुत सारी प्रॉब्लम सारी थी बट इसमें मैं लिंक देने वाला हूं जिससे आप इसको रोम को डाउनलोड करके flash कर पाएंगे तो फाइनली डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं यहां से आपको इस प्रॉम को डाउनलोड कर लेना जो भी आप लेटस्ट पैकेज यूज़ कर रहा है 11.0.9.0 को जो stable है आपको one touch access से उस फाइल को डाउनलोड कर लेना है उसके बाद डाउनलोड करने के बाद आपको ये फाइल जो आना flash कर लेना अपने device लिए कि θα प्रोल्ट क्रीट हो जाती हो अपने यहां से रहा उप durch राउन्हारे बेस पेज़ाएगा और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे जो फाइल हो देख सकते हैं लेगी इसका साइज जो है 188 GB के आसपास यानि के दो जीबी से कम है और इस फाइल को आपको डाउनलोड कर लेना मैं अल्यडी डाउनलोड कर चुका है इसलिए मैं नहीं कर रहा तो मैं आपको फ्लैश करके दिखा देता हूं किस तरीके से आपको यह फ्लैश करना है इसका ल अब आउट सिस्टम अब्डेट में चले जाना है उसके साथ ही आपको यहां पर त्री डॉट को ऑप्शन मिल जाएगा देख सकते हैं यहां पर इस पर आपको क्लिक कर लेना है यहां पर एक ऑप्शन आ जाएगा चूज अब्डेट पैकेज का अगर वाइड फॉल्ड यह नहीं आता है तो आपको इस लोगो पे 7-8 बाट टैब कर लेना तो यह ऑप्शन इनेवल यहां पर हो जाएगा तो इसके बाद इसको सेलेक्ट रे लेना है उसके बाद आप देख लीजिए कि आपकी फाइल कहां पर पड़ी है तो देख सकते हैं मेरी फाइल यहां पर डाउनलोड रोम देख सकते हैं मेरी फाइल यहां पर यह पड़ी हुई है और मैं इसको सेलेक्ट करके ओके कर देता हूँ और यह प्रोसेस यहां से स्टार्ट सरफ आपको इतना ही करना है और कुछ नहीं करना है यह प्रोसेस यहां से स्टार्ट हो जाएगा स्टार्ट होन से कर रहे थे वहां पर दिक्कत बहुत जादा आ रही थी और रोम क्योंकि मेरी फाइल अलड़ी और एक चीज मैं और क्लिर कर देता हूं यहाँ पर यह फाइल सिर्फ एक बार फ्लैश होगी अगर अपने फ्रेंड को आप देना चाहते हैं तो यह नहीं होगी क्योंकि यह एक पैकेज यहाँ से डाउनलोड कर तो यहाँसे बहुत जादे दिक्कत आ रही थी तो यहाँसे जैसे कर अगरहे आ इसको डैटेस्ट पैकेज है 11.0.9.0 का तो वह आपको यहाँसे देख सकते हैं मैंने फिर क्लिक किया और यह फाइल यहाँ पर डाउनलोड होने लगे गीया तो बहुत ही सिंपल है आप इसको अराम से डाउंडोड यहां से कर सकते हैं कोई इशू नहीं मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ वन टाइच एकसस करके इसको आपको फाइनली सिंपल से डाउंडोड कर लेना कोई इशू नहीं आना है यह फिर से डाउंडोड होने लेकि मैं इसको कैंसल कर देता हूं 188 GB का सपा इसका साइज है तो इस तरीके साब सारी प्रॉब्लम को यहां पर फिक्स कर सकते हैं कोई विशू नहीं आना है क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम क्रियेट इसी वज़ेस हो रही है क्योंकि यह जो हम रोम यूस कर रहा है वह बहुत जादा बगी रूम है और बहुत साही यहां पर प्रॉब्लम्स क्रियेट हो रहीं फाइनली यह डिमेंटेशन के लिए मैं वीडियो बनाया है लेकिन सेम इसी कंडिशन में आप इसको डाउनलूड कर लीजिए और उसके बाद आप अराम से फ्लेश कर सकते हैं जिस वीडियो अच्छा लगाए इसको लाइक कीजिए अपने फ्रेंश में इसको शेयर कीजिए चैनल पर आकर पहली वारान तो चैनल को अब भी के भी सिस्क्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे जो मैं रोज वीडियो अप्लोड करता हूँ उसकर दो डिकिशन को मिलता रहेगा मिलता हूँ ने स्टूडियो में थैंक्स वर्चिंग आई सी यू इन दा नेक्स वार्ट